Hello students, welcome back to my channel Savita English Classes. In this video we will do chapter number 6 for class 6th. Name of the topic is fair play. Fair play. Fair play means fair होता है किसी की क्या हमें फेवर ना करना, मीन्स सच को सच बोलना और झूठ को झूठ कहना, इस तरह का रोल प्ले करना फेयर प्ले है। तो इसमें फेयर प्ले कौन कर रहा है? एक पंच जो है, और पंच कौन होता है? एक वह व्यक्ति जो किसी भी कारण से पंचायत में नॉमिनेट किया जाता है कि आपको डिसीजन करना है राइट और रॉन्ग, उसको पंच बोलते हैं। तो इसमें पंच नॉमिनेट होता है और वहाँ फेयर प्ले होता है, बिल्कुल राइट डिसीजन लिया जाता है। स्टार्टिंग में है, बिफोर यू रीड, रीड कर लेते हैं पहले। Now line to line I will explain this chapter, you listen it carefully. क्या आपके कभी दो, आपके किसी दोस्त ने ऐसा काम किया है जो आप उसको गलत सोचते हो कि ये मेरे दोस्त ने ठीक नहीं किया है? और अगर गलत किया है आपके दोस्त ने तो क्या आप उसके बारे में चुप रहते हैं? क्या आप उसके बारे में कोई भी शब्द नहीं कहते हैं? इस स्टोरी में इसी तरह से दो फ्रेंड हैं और वो जो डिसीजन है उसको इम्पोर्टेंस देते हैं, अपनी दुश्मनी को और अपनी दोस्ती को नहीं देखते। राइट और रॉन्ग को ये नहीं देखते हैं कि भाई मुझे किसका फेवर करना चाहिए किसका नहीं करना चाहिए, और वो राइट डिसीजन लेते हैं। लेट्स मूव टू द, इस लेसन के अंदर हमारे थ्री पार्ट्स हैं। फेयर प्ले। जुम्मन शेख और अलगू चौधरी दो दोस्त हैं। जुम्मन शेख नाम है और दूसरे दोस्त का नाम अलगू चौधरी है। दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। दोनों के अंदर एक मित्रता का गहरा संबंध है। अगर एक गांव से बाहर चला जाता है तो दूसरा उसकी फैमिली की देखभाल करता है। दोनों की गांव में बहुत ज़्यादा इज्जत है, रिस्पेक्ट है बहुत ज़्यादा। जुम्मन की जो है एक बूढ़ी आंटी है और उसके पास कुछ प्रॉपर्टी है। उसने वो जो प्रॉपर्टी है वो अपनी प्रॉपर्टी जुम्मन के नाम की हुई है, ये कहकर कि वो उसकी देखभाल करे, लुक आफ्टर देखभाल करे और क्या करे, उसका अरेंजमेंट करे, मीन्स उसके लिए उसकी देखभाल करे, भाई उसे खाना दे, उसे कपड़े दे जब तक वो ज़िंदा रहे। ऐसी लेकिन कुछ समय के बाद जो है वो सिचुएशन चेंज हो जाती है और सिचुएशन चेंज होने के बाद क्या होता है, जो फैमिली है जुम्मन की फैमिली, वो बूढ़ी आंटी से थक जाती है और बूढ़ी आंटी की जो वाइफ है वो उससे बुरा व्यवहार करने लग जाती है और उसे जो रोज़ भोजन दिया जाता है खाने के लिए उसे भी देना नहीं चाहती है।
और साथ साथ उसकी इंसल्ट भी करती है। उसके बाद क्या होती है, बूढ़ी आंटी जो है अपने कुछ महीनों तक तो अपनी इंसल्ट को अपने खाने के साथ ही निगल जाती है, मीन्स वो सहन करती है। लेकिन सहन करने की भी कोई मर्यादा होती है, धैर्य की भी कोई मर्यादा होती है और वह सब चीज़ों को सहन नहीं कर पाती है। इस प्रकार एक दिन वो जुम्मन को क्या कहती है, जुम्मन को कहती है कि अब यह साफ हो गया है कि मैं, मेरी आपके घर में कोई आवश्यकता नहीं है, इसलिए आप मुझे कृपा करके हर महीने पैसा दे दीजिए। अलाउंस, मंथली अलाउंस होता है हर महीने दिया जाने वाला भत्ता, जिससे मैं अपनी सेपरेट किचन रख सकूँ और अपना खाना बनाकर खा सकूँ। तो उसमें जुम्मन क्या कहता है, सेमलेसली, सेमलेसली मीन्स बहुत ही गलत तरीके से उसे बोलता है, उसकी इंसल्ट करके उसे बोलता है कि आप धैर्य रखें, मेरी पत्नी को पता है कि घर को कैसे चलाया जाता है। इस पर जो आंटी है वो बहुत गुस्सा हो जाती है और वो निर्णय करती है कि यह केस हमें पंचायत के पास लेकर जाना चाहिए। कुछ दिन के बाद क्या होता है, जो ओल्ड लेडी है वो बातें करती हुई दिखाई देती है, लोगों को एक्सप्लेन करती है अपने मैटर के बारे में कि भाई मेरे साथ ऐसा हो रहा है, और वह सब जो खोज कर रही है सपोर्ट की कि कुछ लोग मेरी हेल्प करें इस मामले में। कुछ लोग क्या करते हैं, उसके प्रति दया दिखाते हैं कि भाई बूढ़ी औरत है, ये जो कर रहे हैं वो गलत है। कुछ लोग उसके ऊपर हंसने वाले भी हैं, हंस रहे हैं कि कैसे इसके साथ हो रहा है। कुछ लोग हैं जो उसको एडवाइस देते हैं, किस तरह की एडवाइस देते हैं, सलाह देते हैं कि आपको अपने भतीजे के साथ और अप, उसकी पत्नी के साथ बनाकर रखनी चाहिए। लेकिन एट लास्ट क्या होता है, वो अलगू चौधरी के पास आती है और अलगू चौधरी कौन है, जुम्मन का पक्का दोस्त है। उससे क्या कहती है कि उससे अपनी प्रॉब्लम के बारे में बताती है। वो कहती है, वो क्या कहता है, अलगू चौधरी कहता है कि जुम्मन मेरा प्रिय मित्र है और मैं उसके विरोध में कैसे जा सकता हूँ। लेकिन वो क्या कहती है उसको कि आप कह सकते हैं, वो रिक्वेस्ट करती है कि आप सच को के ऊपर चुप कैसे रह सकते हैं, सच को तो आपको स्वीकार करना होगा, आपको निर्णय करना होगा, आप पंचायत में आइए और सच्चाई को बोलिए। इस प्रकार वह औरत, वह बूढ़ी आंटी अलगू चौधरी को कहती है। अलगू चौधरी जो है उस समय कोई उत्तर नहीं देता है और क्या करता है, लेकिन उत्तर नहीं देता है, लेकिन उस चाची के जो शब्द हैं वो उसके कानों में गूंजते रहते हैं कि आप सच का साथ दीजिए। इस तरह से उसके कानों में गूंजते रहते हैं। पार्ट टू।
जो पंचायत है वो होती है कहाँ पे? इवनिंग के समय एक बेनियन ट्री के नीचे होती है। जुम्मन जो है खड़ा हो जाता है और कह, क्या कहता है कि जो वॉइस ऑफ पंच है वो वॉइस ऑफ गॉड है। पंच की आवाज़, पंच कौन होता है, हेड पंच कौन होता है कि सर्वसम्मति से पंचायत में एक व्यक्ति को चुना जाता है और वह सही निर्णय लेता है। और कहता है let my let my aunt, मेरी आंटी को नॉमिनेट करने के लिए, हेड पंच नॉमिनेट करने के लिए परमिशन दीजिए और वही जो पंच का निर्णय होगा वो मेरे लिए स्वीकार होगा, मैं भी उसी से अबाइड बाई होगा, वही डिसीजन मेरे लिए मान्य होगा। इसके बाद क्या होता है, पंच जो है, पंच का कोई भी दोस्त नहीं होता, कोई भी दुश्मन नहीं होता। आप क्या कहते हैं अलगू चौधरी, अलगू चौधरी को कहती है वो, और इस प्रकार लेडी अनाउंस कर देती है कि अलगू चौधरी ही जो किसका दोस्त है, जुम्मन का दोस्त है, अलगू चौधरी ही हेड पंच होगा। फाइन, ठीक है। जुम्मन खुश हो जाता है। जुम्मन क्या सोचता है कि ये तो मेरा दोस्त है और मेरे फेवर में ही डिसीजन करेगा, और ये कहता है कि अरे ये तो अनएक्सपेक्टेड पीस ऑफ लक है, मेरा तो बहुत अच्छा लक है कि आंटी ने, चाची ने अलगू चौधरी को पंच नॉमिनेट किया है। अब अलगू क्या कहता है कि चाची आपको पता है कि मैं जुम्मन का बहुत अच्छा दोस्त हूँ, लेकिन आंटी क्या कहती है कि मुझे पता है, लेकिन मुझे ये भी पता है कि आप अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को नहीं मार सकते, आपकी जो इनर वॉइस है, जो कॉन्शियस है, आप उसको नहीं मार सकते अपनी दोस्ती के लिए। मीन्स आप अपने अंदर की आवाज़, अपनी आत्मा की आवाज़ सुनेंगे। वो कहते कहती है कि गॉड लीव्स करते हैं, भगवान रहते हैं पंच के दिल के अंदर तो, और उसकी जो आवाज़ होती है वो भगवान की आवाज़ होती है। और ओल्ड लेडी अपने केस को एक्सप्लेन करती है। जुम्मन सेड, अलगू क्या कहता है, जुम्मन अगर आपको भी कुछ, you and I were old friend, हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, अच्छे मित्र हैं, आपकी जो आंटी है वो मुझे भी उतनी ही प्रिय है जितनी आपको है, और अब मैं एक पंच हूँ, अब आप और आपकी आंटी जो हैं वो मेरे लिए दोनों इक्वल हैं, तो इसलिए अगर आपको कुछ आपके डिफेंस में कहना है तो आप कहिए। पहले आंटी बताती हैं, फिर जो है जुम्मन बताता है। जुम्मन क्या कहता है, तीन साल पहले मेरी आंटी ने जो अपनी प्रॉपर्टी है वो मेरे नाम ट्रांसफ़र की और मैंने प्रॉमिस किया। क्या प्रॉमिस किया कि जितना वो ज़िंदा रहेगी मैं उसको सपोर्ट करूँगा। और वो कहता है कि जितना मैं कर सकता था वह मैं कर चुका हूँ, जितनी हेल्प मैं अपनी चाची की कर सकता था वह मैं कर चुका हूँ।
अब जो है डे टू डे हर रोज़ जो है झगड़े कल्स झगड़े होने शुरू हो गए हैं मेरी पत्नी और मेरी आंटी के बीच में और मैं उन्हें नहीं रोक सकता। तो इस प्रकार क्या होता है, आंटी जो है मेरी क्लेम कर रही है कि मुझे मंथली अलाउंस मिले मेरे लिए जिससे कि मैं सेपरेट किचन सेट कर सकूँ और यह मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। यही जो बात है मैं कहना चाहता हूँ। इस पर जुम्मन जो है क्रॉस एग्जामिन हो जाते हैं। जुम्मन की बातों को भी सुन लिया जाता है और आंटी की बातों को भी सुन लिया जाता है, उसकी चाची की बातों को भी सुन लिया जाता है। इस प्रकार दोनों को, दोनों का निरीक्षण किया जाता है। और क्या होता है, फिर अलगू अनाउंस करता है कि हमने दोनों के मैटर को केयरफुली सुना, ध्यान से सुना। अब मेरा ओपिनियन क्या है कि जुम्मन को या तो मंथली अलाउंस देना चाहिए या उस अपनी चाची की प्रॉपर्टी को वापस दे देना चाहिए। इस पर क्या होता है, दोनों जो फ्रेंड हैं वो दुश्मन बन जाते हैं। जुम्मन तो सोचता है कि अलगू मेरे फेवर में डिसीजन करेगा, लेकिन अलगू जो है वो राइट डिसीजन करता है और दोनों दोस्त से दुश्मन बन जाते हैं। अब उनकी जो मुलाकात है वो कभी सेल्डम होती है, सेल्डम होती है, कभी कभी ना के बराबर। उनकी जो मित्रता है वो टूट जाती है और जो जुम्मन और अलगू के जो दो, जुम्मन और जो अलगू हैं दोनों दोस्त बन जाते हैं और एक दूसरे से रिवेंज लेना चाहते हैं। रिवेंज मीन्स बदला लेना चाहते हैं। Now part three. कुछ दिनों के बाद जो है क्या होता है, बुरा भाग्य अलगू चौधरी के पास आता है। मीन्स उसका दुर्भाग्यपूर्ण एक बैल जो है वो, और वो अपने आप को एक टाइट स्पॉट में पाता है। किस तरह से टाइट स्पॉट में पाता है कि उसका एक बैल, उसके पास एक पेयर है, दो बैल हैं, उनमें से एक की मृत्यु हो जाती है और एक को वह समझू साहू को बेच देता है। समझू साहू एक कार ड्राइवर है उन्हीं के गाँव में। और इसमें क्या होता है, दोनों की अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, वो भी दोनों अच्छे दोस्त हैं। और वो साहू को कहता है कि पैसे हैं जो विद इन ए मंथ, एक महीने बाद दिए दे देना, दे दूंगा। इस तरह से मीन्स उनका एग्रीमेंट हो जाता है कि ठीक है पैसे बाद में दे देना। लेकिन क्या होता है कि it so happen that the bullock died within a month, एक महीने के अंदर ही जो बैल है वो मर जाता है। बैल के मरने के बाद क्या होता है, कई महीनों के बाद जो है, है अलगू याद दिलाता है साहू को कि उसे पैसे भी देने हैं। साहू इस पर गुस्सा हो जाता है और क्या कहता है कि जो रेस्ट बीस्ट है ये तो मेरे लिए, और आपने ये तो मीन्स बीमार था और आपने मुझे बेच दिया, मैं आपको इससे एक पैनी भी नहीं दे सकता। उसने ये जो बैल है वह मेरे लिए कुछ नहीं लेकर आया, सिर्फ र्यून, र्यून मीन्स विनाश। I have a bullock, मेरे पास भी एक, एक बैल है, उसको आप एक मंथ के लिए यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद मुझे वापस लौटा सकते हैं। उसने गुस्से में कहा कि कोई पैसा नहीं दिया जाएगा मरे हुए बैल के लिए।
इससे अलगू क्या डिसाइड करता है? अलगू डिसाइड करता है कि ये जो मैटर है, इसको, इस केस को हमें पंचायत को रेफ़र करना चाहिए। एक सेकंड के लिए तो फॉर ए सेकंड टाइम, दूसरी दूसरी बार जो है वो मीन्स उसी मंथ में कुछ मीन्स नियर बाई आप कह सकते हैं, दूसरी बार पंचायत होती है, प्रिपरेशन की जाती हैं और पंचायत होती है। दोनों जो पार्टीज़ हैं, पार्टीज़ एक अलगू चौधरी हैं और दूसरा समझू साहू है। दोनों जो हैं लोगों को सपोर्ट के लिए ढूंढते हैं, अपनी बातों को शेयर करते हैं। इस प्रकार क्या होता है, जो पंचायत है वो स्टार्ट हो जाती है उसी बेनियन ट्री के नीचे और अलगू खड़ा होता है और कहता है कि जो वॉइस ऑफ पंच है वो भगवान की वॉइस है, साहू को नॉमिनेट करने दीजिए। अलगू क्या कहता है कि साहू जिस भी व्यक्ति को चुनेगा मैं उसी का डिसीजन स्वीकार कर लूँगा। साहू जो है मौका देखता है, साहू सोचता है कि जुम्मन इसका दुश्मन बना हुआ है और वो इससे बदला लेगा और मैं जुम्मन को एक प्रपोज कर देता हूँ, जुम्मन को ही मैं पंच बना देता हूँ। तो इस प्रकार साहू जो है वो जुम्मन को हेड पंच बना देता है। अलगू का हर्ट जो जुम्मन का जो अलगू का हर्ट है वो बिल्कुल डूब जाता है और टर्न पेल पीला पड़ जाता है। अलगू सोचता है कि भाई जुम्मन में इतनी समझ होती तो जुम्मन मुझसे दुश्मनी नहीं करता और जुम्मन तो अब मेरे से बदला लेगा। लेकिन देखते हैं क्या होता है। उसके बाद क्या होता है, जुम्मन जो है वो हेड पंच बन जाता है यहाँ पे और वो महसूस करता है अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को, अपने उत्तरदायित्व को कि मैं एक जज हूँ और मेरा भी कोई मान सम्मान है। इसलिए जो है वो क्या कहता है कि कैसे मैं एक हाई प्लेस के ऊपर बैठकर मैं बदला कैसे ले सकता हूँ, मैं एक हेड पंच बनकर मेरा पर्सनल जो है मैटर के ऊपर मैं रिवेंज कैसे ले सकता हूँ। वो बार बार सोचता है, thought and thought means thought again and again, बार बार सोचता है और क्या सोचता है कि no, he must not allow his personal feeling, उसे अपनी पर्सनल फीलिंग को अलाउ नहीं करना चाहिए। क्या करने के लिए? सच के लिए, ट्रुथ के लिए और जस्टिस के लिए, न्याय के लिए और सच्चाई के लिए अपनी पर्सनल फीलिंग्स को बाधा नहीं बनने देना चाहिए। इस प्रकार क्या होता है, दोनों के केस को सुन लिया जाता है, अलगू और साहू दोनों को सुना जाता है। उसके बाद दोनों को क्रॉस एग्जामिन मीन्स दोनों के केस को अच्छे ध्यान से सुनकर उनके ऊपर विचार किया जाता है। और फिर जुम्मन खड़ा हो जाता है और घोषणा करता है कि मेरे विचार में साहू को, को पैसे देने चाहिए अलगू को उसके बैल के लिए। लेकिन जब साहू जब साहू बोट बोट the bullock, Sahu जब बैल को लेकर आया है तो वो क्या था, सफ़र नहीं था, कोई डिसेबिलिटी नहीं थी और कोई डिजीज़ नहीं थी, उसे किसी तरह की कोई भी बीमारी नहीं थी और उसकी जो डेथ है वो अनफॉर्चुनेट है, वो किसी तरह से मीन्स दुर्भाग्य के कारण हो गई है। अब दुर्भाग्य के कारण अगर मौत हो गई है तो इसके लिए अलगू को हमें जिम्मेदार नहीं ठहराना चाहिए।
इस पर कौन अलगू बहुत खुश हो जाता है और को क्या कहता है, वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है कि यहाँ पे पंचायत की जीत है, न्याय की जीत है और पंच की आवाज़ में भगवान निवास करते हैं। इसके बाद कुछ समय के बाद जुम्मन जो है वो अलगू के पास आता है, उसके गले मिलता है और कहता है कि जो लास्ट पंचायत हुई थी उसके बाद हम दुश्मन बन गए थे और आज मैंने महसूस किया, आज मैंने क्या महसूस किया कि वास्तव में पंच क्या होता है, कि पंच का मीनिंग क्या होता है। पंच जो है ना दुश्मन होता है और ना ही दोस्त होता है, वह तो केवल न्याय को जानता है। इसलिए हमें अपने पथ से डेविएट नहीं होना चाहिए, मीन्स अपने मार्ग से नहीं भटकना चाहिए, अपने पाथ से। और कौन सा पाथ से नहीं भटकना चाहिए? जस्टिस, न्याय और सच्चाई का। किसके लिए? फ्रेंडशिप के लिए। अगर हमारे भाई कोई दोस्त है तो दोस्त का फेवर कर देते हैं, हमारा कोई एनिमी है तो भाई उसको नुकसान पहुंचाने के लिए हम दूसरे का फेवर कर देते हैं, तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अलगू जो है उसे गले लगाता है अपने दोस्त को और रोने लगता है और इस प्रकार जो मिसअंडरस्टैंडिंग है वो आंसुओं में बह जाती है और दोनों पक्के दोस्त दोबारा से बन जाते हैं। अब इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से आपको शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा सच बोलना चाहिए, चाहे कोई दोस्त हो चाहे कोई दुश्मन हो। After watching this video you read this chapter carefully and after reading that chapter and after understanding all the concepts, you subscribe, share and like my channel. Thank you.